Hello, if you want to identify कि इस कंपाउंड के लिए कितने एनएमआर सिग्नल होंगे, तो आज की इस वीडियो में हम यही देखेंगे। फॉर एग्जांपल हमें ये आइडेंटिफाई करना होगा कि इसमें कितने इक्विवेलेंट और नॉन इक्विवेलेंट प्रोटॉन्स हैं या कितने टाइप का एनवायरनमेंट प्रेजेंट है। फॉर एग्जाम्पल ये सी एच थ्री, इसके पास प्रोटॉन है, ये ए सिग्नल देगा, जिसके पास भी प्रोटॉन है वही सिग्नल देगा। अब हम देखते हैं इसका एनवायरनमेंट, इस कार्बन का एनवायरनमेंट इस ए वाले एनवायरनमेंट से डिफरेंट है, तो इसको हम बी नाम देंगे क्योंकि ये दोनों तरफ सी एच थ्री से जुड़ा हुआ है। वहीं अगर हम इस कंपाउंड को देखें तो इसकी कंडीशन वही है जो इस ए एनवायरनमेंट की है, तो ये भी ए सिग्नल ही देगा। तो इसके जो नंबर ऑफ सिग्नल होंगे वो दो होंगे, जो कि हम ए और बी से दिखा सकते हैं। एक और केस देख लेते हैं, जैसे कि ये कंपाउंड, इसके पास प्रोटॉन है, ये ए सिग्नल देगा। इसकी कंडीशन इससे डिफरेंट है क्योंकि ये एक तरफ ओ एच और एक तरफ सी एच थ्री से जुड़ा हुआ है, ये बी सिग्नल देगा। ये सी एच टू एक तरफ सी एच और एक तरफ सी एच थ्री से जुड़े होने के कारण सी सिग्नल देगा, और ये सी एच थ्री एक तरफ सी एच टू से जुड़ा हुआ है जबकि ये सी एच से जुड़ा हुआ था, जिसकी वजह से ये डी और ये ई सिग्नल देगा। तो।